नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं किसान परेशान है। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि देश में पहली बार ऐसा हुआ है जब किसान को सम्मान निधि के तौर पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें हर महीने पैसा दे रही हैं। आपके कहने का मतलब कि एक हाथ से दे रहे हैं और दूसरे हाथ से छीन रहे हैं।
एक हाथ से दे रहे हैं और 1000 हाथों से किसान को लूट रहे हैं, उसका गला दबा रहे हैं और किसान परेशान है। वो ये छलावा है कि वो 10,000 रुपये की सम्मान निधि प्रतिवर्ष दे रहे हैं। हमारा किसान मजबूर है, लाचार है, दूसरे के साहूकारों के दरवाजे बैठा है कि मेरी खेती कैसे होती है, मेरी बेटी की शादी कैसे होती है, मैं एक मकान बनाऊं तो कैसे बनाऊं।
आपको ही कांग्रेस टिकट क्यों दे? अभी हम जब रास्ते में आपके गांव में दाखिल हो रहे थे तब हमें वो विकास कहीं नज़र नहीं आया। एक ग्राम पंचायत को भी आप मॉडल के तौर पर प्रस्तुत कर सकते थे, जिस पंचायत के तौर पर इस मॉडल को दिखाने के बाद आप दावा करते, ऐसा क्यों नहीं कर पाए?
उसकी वजह यह है कि आप हर जगह
इन चारों ने मिलके कहीं कसम खाई है कि जिसको भी टिकट मिलेगी हम सब उसका काम करेंगे।
प्रत्याशी किसी को भी बनाए कांग्रेस अपने को हाथ का पंजा, तिरंगा झंडा और कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बने, यही उद्देश्य।
ये इसलिए है कि कांग्रेस को जिताना है या इसलिए है कि बबलू शुक्ला को हराना है?
नहीं, वो उसका दो उनकी प्रवृत्तियां हैं। एक तो वो बहुत लोभी है, दूसरे वो बहुत डरे हुए हैं। तो सत्ता कमलनाथ जी की जब थी तब कमलनाथ जी के साथ खड़े थे। जैसे ही सत्ता परिवर्तन हुई, भाजपा की सत्ता आई, एक तो दारू, मेन दारू बिक रही है गांव-गांव, गली-गली।
कि खामोशी का समझ में आता है, लेकिन आप लोग 5 साल तक क्यों खामोश रहे?
यादव मतदाता एक भी अब बबलू शुक्ला को वोट देने वाला नहीं है।
इस विधानसभा क्षेत्र में ब्राह्मण ठाकुर राजनीति का कितना प्रभाव है? क्या जातीय समीकरण भी प्रभावित करते हैं इलेक्शन को? नहीं, लेकिन मैं रोकूंगा, वर्तमान में उन्हीं के परिवार के केशु राजा टिकट मांग रहे हैं आपकी पार्टी से।
अब ये इनकी एकदम पार्टी में नए नए आए हैं, क्योंकि 18-20 साल का शासन और 15 महीने का शासन। कांग्रेस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये भाजपा हमारे पूरे समाज को ख़त्म करने के चक्कर में है।
नमस्कार, peptech time मध्य प्रदेश समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं अंकुर यादव। मध्य प्रदेश में चुनावी अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है। नेता जनता के बीच पहुंचकर अपनी बात कह रहे हैं। नवंबर में प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हैं और बचे खुचे 2-3 महीने में ही नेता के पास वो वक्त है जिस वक्त में वो अपनी बात जनता तक पहुंचा सकते हैं। हमारी कोशिश ये है कि जनता के पास जो विकल्प हैं वो विकल्प खुलकर जनता के सामने आएं, अपनी भविष्य की योजनाएं बताएं और जनता से अपनी बात रखें।
इसी के लिए हमने राजपाट 2023 अभियान के अंतर्गत एक नए सेगमेंट की शुरुआत की है जिसका नाम है बागडोर। बागडोर में आज हमारे साथ मौजूद हैं मध्य प्रदेश की बिजावर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस की टिकट के लिए दावा कर रहे राजेश सिंह पायक जी। राजेश सिंह पायक मध्य प्रदेश की बिजावर विधानसभा के कुर्रा के मूल निवासी हैं। यहाँ से लगभग 15 सालों से उनका ग्रामीण राजनीति में अच्छा दखल है और इस दखल के सहारे वे भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं को उनका काउंटर करते रहे हैं इस इलाके में और कांग्रेस की राजनीति में उसके संगठन में एक अहम जगह उन्होंने बनाई है। इस बार वो विधानसभा की टिकट मांग रहे हैं। उनसे पूछेंगे कि टिकट मांगने की उनकी वजहें क्या हैं और इस विधानसभा क्षेत्र में हाल क्या है। बहुत स्वागत है peptech पर आपका।
Peptech चैनल को और आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
राजेश जी, चुनाव का वक्त है, आज आप हमारे लिए घर पे हमें मिल गए, नहीं तो अब तक जनता के बीच पहुंच जाते। जब जनता के बीच जा रहे हैं, वो दो तीन अहम बातें जो जनता से कर रहे हैं और जनता को बता रहे हैं और प्रदेश में सत्ता परिवर्तन के लिए जो कांग्रेस का एजेंडा है वो क्या है?
देखिए, सत्ता परिवर्तन के लिए आपने तीन अहम बातें पूछी। तो मेन तो जो कांग्रेस हमारे पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय कमलनाथ जी ने 5 जो योजनाएं बताई हैं कि हम सत्ता में आएंगे तो 5 योजनाएं आपको देंगे। जैसे 1500 रुपये हर महिला को प्रति माह है, 500 रुपये में गैस सिलेंडर, 100 यूनिट बिजली माफ़, किसानों का कर्ज माफ़, पुरानी पेंशन योजना लागू करेंगे। तो एक तो हमारे लिए ये बहुत अहम बात हो जाती है। इसके बाद में बिजावर विधानसभा में लगभग 90% किसान रहते हैं, कुल आबादी का 90% किसानों का है। तो यहाँ किसान भाजपा के इस 20 वर्ष के शासन में जितना शोषण हुआ है किसान का, ये सुन के और देख के और कल्पना करके घबराहट होती है। मतलब किसानों को इस तरह से कुचल दिया गया है, इनकी नीतियों ने इस तरह से बर्बाद कर दिया है। अगर ओलावृष्टि होती है तो उनको मुआवजा नहीं दिया जाता है, क्षतिपूर्ति राशि नहीं दी जाती है, प्रधानमंत्री फसल बीमा की राशि नहीं दी जाती है। अगर किसान की खेती का टाइम आता है तो डीएपी की बोरी नहीं दी जाती है, और दी जाती है तो ब्लैक मार्केटिंग करके 1200 रुपये प्रति बोरी का जो रेट है उसे 2000 रुपये में बेचा जाता है। अगर जब किसान की फसल में पानी लगना है और वोल्टेज उस टाइम पे मिलता नहीं है किसान को, तो उसकी खेती सूखती है, कहीं धोखे से ट्रांसफार्मर भर गया तो मध्य प्रदेश सरकार के पास देने के लिए ट्रांसफार्मर ही नहीं है। एक एक दो दो महीने लग जाते हैं जब तक किसान पूर्ण रूपेण बर्बाद हो चुका होता है।
नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं किसान परेशान है। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि देश में पहली बार ऐसा हुआ है जब किसान को सम्मान निधि के तौर पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें हर महीने पैसा दे रही हैं।
मैं आप जो बात कह रहे हैं उसको विस्तृत रूप से डिफाइन करना चाह रहा हूँ। जैसे वो 10,000 रुपये पूरे साल में देते हैं, 6,000 प्रधानमंत्री सम्मान निधि और 4,000 मुख्यमंत्री सम्मान निधि, ऐसा है कुछ। अब आप एक 7-8 एकड़ के एवरेज किसान की बात करें अगर, तो जो कांग्रेस के टाइम पे डीजल के रेट थे और पिछले 9 वर्षों में जो डीजल के रेटों में बढ़ोतरी हुई है, तो वो उन रेटों में जो किसान अपनी खेती में डीजल का उपयोग करता है, अगर उन रेटों का अंतर ही आप करो तो उनकी 10,000 की सम्मान निधि समाप्त हो जाती है।
आपके कहने का मतलब कि एक हाथ से दे रहे हैं और दूसरे हाथ से छीन रहे हैं।
एक हाथ से दे रहे हैं और 1000 हाथों से किसान को लूट रहे हैं, उसका गला दबा रहे हैं, दूसरे हाथ से नहीं। आप ये तो सिर्फ डीजल की बात हो गई। आप किसान की चाहे कृषि यंत्र हो, चाहे खाद हो, चाहे बीज हो, चाहे NM, उसका कोई भी आइटम जो उसको खेती किसानी में उपयोग में आता है, फिर उसको अपने बच्चों को भी पढ़ाना है, बाजार से कपड़े भी खरीदना है, बेटी की शादी भी करना है, मकान भी बनवाना है, हर चीज़ के कई गुना रेट बढ़ गए हैं। फसल का तो कुछ ऐसा सरकार ने उनके पास कोई योजना नहीं है कि उसकी पैदावार बढ़े, तो किसान को कई जगह से लूटा जा रहा है और किसान परेशान है। वो ये छलावा है कि वो 10,000 रुपये की सम्मान निधि प्रतिवर्ष दे रहे हैं, इससे उसका कहीं भला नहीं हो रहा है। अंकुर जी, मैं बताऊं आपको कि मैं तो विकास उस बात को मानता हूं कि आदमी का जीवन स्तर उठे, अच्छे से अच्छा हो, उसके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ें, वो बेटी की शादी बिना कर्जा लिए कर सके, वो एक अच्छा मकान बना सके रहने के लिए, तो किसान कर ही नहीं पा रहा है ना। फिर आप किस विकास की बात कर रहे हैं, कौन से सम्मान निधि की बात कर रहे हैं? हमारा किसान मजबूर है, लाचार है, दूसरे के साहूकारों के दरवाजे बैठा है कि मेरी खेती कैसे होती है, मेरी बेटी की शादी कैसे होती है, मैं एक मकान बनाऊं तो कैसे बनाऊं। ये वास्तव में धरातल पे ये स्थितियां हैं।
चलिए स्थानीय मुद्दे पर आते हैं। बिजावर विधानसभा बहुत महत्वपूर्ण विधानसभा है और इस विधानसभा में कांग्रेस से कई लोग टिकट के लिए दावा कर रहे हैं। आपको ही कांग्रेस टिकट क्यों दे?
अब ऐसी तो कोई बाध्यता नहीं है कि मुझको ही क्यों दे, लेकिन मुझे अपना पक्ष रखने का अधिकार है तो मैं अपना पक्ष रखता हूँ। मैं मूल रूप से एक किसान परिवार से हूँ। मैंने खुद ने 20 साल बहुत मन लगा के खेती की है और अच्छी खेती करी है। और मैं इंदौर में मैंने BSc की शिक्षा प्राप्त करी और वहाँ से BSc करने के बाद सन 88 में मैं गांव आ गया। तो यहाँ पे विरासत में मुझे मेरे माँ बाप की खेती मिली। मैंने खेती करी। खेती में क्या परेशानियाँ हैं, कौन सा फ़ायदा है, कौन सा नुकसान है, कैसे क्या है, इस हर चीज़ का मुझे बारीकी से ज्ञान है। मैंने जब देखा कि किसान का तो भगवान ही मालिक है, बाकी जमीन लेवल पे कोई उनकी मदद करने के लिए तैयार नहीं है। मैंने किसानों के हकों की और अधिकारों की लड़ाई लड़ने का मन बनाया, तो मैंने 2000 से खेती तो बंद कर दी। अब मैं ठेका पे और अपने हिस्से पे खेती करवाता हूँ। बाकी उसके बाद मेरा लक्ष्य है कि किसानों के अधिकारों के, उनके हकों की लड़ाई, उनके साथ जो लूट खसोट हो रही है उसके खिलाफ लड़ाई लड़ूं, तो और उस लड़ाई को मैं बराबर लड़ रहा हूं। चाहे खाद की ब्लैक मार्केटिंग हो, उसके खिलाफ मैंने धरना प्रदर्शन आंदोलन किया और सफल आंदोलन किया। और चाहे ओलावृष्टि हो, चाहे अतिवृष्टि में फसल नष्ट हो गई हो, तो उनके मुआवजे के लिए लड़ाई लड़ी। अगर कोई सरकारी तंत्र उन्हें किसी भी डरा के धमका के लूट खसोट करता है, मेरी जानकारी में वो बात आती है, तो मैं उसके लिए लड़ता हूँ। मुझे इस बात का गर्व है और मन में संतोष है कि मैं ये सार्वजनिक जीवन जी रहा हूँ, तो मैं कहीं ना कहीं मानव की सेवा कर रहा हूँ किसानों के रूप में। किसान मेरे लिए भगवान है और मैं उनके लिए काम कर रहा हूँ, तो मैं किसानों के लिए अधिकार के तहत काम कर सकूँ, इसलिए मैं दावा करूँगा कि मुझे टिकट मिले और मुझे मेरे अधिकार बढ़ें, ताकि मैं उनकी लड़ाई और अच्छे ढंग से लड़ सकूँ।
और अच्छे कर सकें। लेकिन एक बात और भी है कि आप लगातार इस पंचायत का नेतृत्व कर ही रहे हैं, लगभग 15 वर्षों से आपके पास ये पंचायत के विकास कार्य हैं। अभी हम जब रास्ते में आपके गांव में दाखिल हो रहे थे तब हमें वो विकास कहीं नज़र नहीं आया। एक ग्राम पंचायत को भी आप मॉडल के तौर पर प्रस्तुत कर सकते थे, जिस पंचायत के तौर पर इस मॉडल को दिखाने के बाद आप दावा करते, ऐसा क्यों नहीं कर पाए?
अब मैं उसकी वजह बताऊं कि जैसे आप ये कह रहे होंगे कि हमारे यहाँ के गलियां साफ नहीं हैं, उसकी वजह ये है कि आप हर जगह बहुत बेहतरीन अच्छी क्वालिटी के सीसी रोड डले हुए हैं, लेकिन हमारे पहाड़ के नीचे गांव हैं, तो जैसे ही बारिश होती है तो पहाड़ से मिट्टी बह के आती है और गांव में 6-6 इंच जमा हो जाती है।
हाँ।
लोग अपने घर के सामने से मिट्टी हटाते नहीं हैं, तो वो एक उसमें, और फिर उसके बाद पानी आता है तो वहाँ पे कीचड़ हो जाता है। ये मुख्य वजह है। बाकी ऐसा नहीं है कि यहाँ सीसी रोडों का निर्माण ना हुआ हो, गुणवत्तापूर्वक सीसी ना बने हों, ये बने हैं, ये आप देख सकते हैं। आप कहीं की भी मिट्टी उठा के देखेंगे, 6 इंच मिट्टी खोदेंगे तो वहाँ सीसी मिलेगा, अच्छा सीसी मिलेगा।
अच्छा, एक बात मैंने सुनी है कि जितने भी कांग्रेस के दावेदार हैं, आप 3-4 लोग जिनके महत्वपूर्ण तौर पर नाम सामने आ रहे हैं, चाहे वो गहरवार से केशु राजा हों, आप हों, सटई से राजेश शर्मा हों या मुन्ना राजा हों झमटुली से, इन चार लोगों के जो महत्वपूर्ण नाम सामने आ रहे हैं, इन चारों ने मिलके कहीं कसम खाई है कि जिसको भी टिकट मिलेगी हम सब उसका काम करेंगे।
जी बिल्कुल, गोबरन मंदिर माता गुआ में हम सभी लोग इकट्ठे हुए, बजरंग बली का सिद्ध स्थान है वो, तो वहाँ पे सभी कार्यकर्ता, मंडल सेक्टर बूथ कमेटी के सभी हमारे कांग्रेस परिवार के कार्यकर्ता थे, हम सभी दावेदार वहाँ पे थे। वहाँ पे एक ही बात हुई कि टिकट किसी को भी मिले, कांग्रेस का काम करना है, अपने लिए पंजा और तिरंगा झंडा और कमलनाथ जी, तीन चीज़ों का ध्यान रखते हुए सिर्फ कांग्रेस का प्रत्याशी किसी को भी बनाए, कांग्रेस अपने को हाथ का पंजा, तिरंगा झंडा और कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बने, यही उद्देश्य होना चाहिए।
तो बजरंगबली इस बात के साक्षी हैं कि इस विधानसभा क्षेत्र में अगर आप चारों में से किसी को मिलती है तो गुटबाजी कांग्रेस में नहीं होगी।
बिल्कुल नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी।
लेकिन मान लीजिए कि इन चारों में से किसी को टिकट नहीं मिलती है और भारतीय जनता पार्टी से जो थोड़ा सा नाराज चल रही हैं रेखा यादव, वो टिकट ले जाती हैं, तब क्या होगा?
देखिए, उस दिन गोबरन मंदिर में इसी बात को आगे बढ़ाया गया था कि जो मौजूदा समय में कांग्रेस की लड़ मर रहे हैं और परेशानियां उठा रहे हैं, तो इन लोगों को अगर पार्टी टिकट दे तो बहुत अच्छा है। अगर पार्टी किसी और किसी को भी टिकट देती है तो हम तो कमलनाथ के सिपाही हैं, हम लोग तो अपनी पूरी ताकत झोंक देंगे। अब विधानसभा की जनता की क्या समझ है, वो हमारा इसमें कितना सहयोग करती है कितना नहीं करती है, तो चुनाव के रिजल्ट बताएंगे। बाकी हम लोग कांग्रेस के प्रति निष्ठावान हैं, कमलनाथ जी के प्रति निष्ठावान हैं। हमारा सपना है कमलनाथ जी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, और मुख्यमंत्री जब बनेंगे जब हर विधानसभा से हमारे विधायक जीत के जाएंगे। तो हमारा प्रयास रहेगा कि वो जिसको भी टिकट दें उसके साथ हम पूरी ताकत से लगेंगे।
बात कसम खाने तक आ गई, इसका मतलब क्या समझा जाए कि ये एकजुटता या ये जो शपथ है ये इसलिए है कि कांग्रेस को जिताना है या इसलिए है कि बबलू शुक्ला को हराना है?
नहीं, वो उसका मेन उद्देश्य है शपथ लेने का कि जनता में भ्रम फैलाया जा रहा था भाजपा के लोगों के द्वारा कि ये सब बाद में इकट्ठे नहीं रहेंगे। तो हम लोगों ने वहाँ पे कसम करके ये मैसेज दिया है जनता के बीच में कि भगवान हमारे बीच में है और हम मंदिर में जाके हम लोगों ने कसम उठाई है, तो अब हम इधर के उधर नहीं होंगे, भगवान से बड़ा कोई नहीं है। सभी लोग एकजुट रहेंगे, कांग्रेस के लिए काम करेंगे।
अच्छा, आप बबलू शुक्ला के कार्यकाल की बात कर लेते हैं। शुरुआत में समाजवादी पार्टी से चुनाव जीते, फिर कमलनाथ जी से नज़दीकियां रहीं, कांग्रेस के बहुत निकट रहे और जब सत्ता परिवर्तन प्रदेश में हुआ तो वे भारतीय जनता पार्टी में चले गए। इस पूरे कार्यकाल के दौरान आप लोग उन्हें किस तरह से रेट करते हैं, क्या किया उन्होंने विधानसभा क्षेत्र के लिए?
देखिए, वो दो उनकी प्रवृत्तियां हैं। एक तो वो बहुत लोभी है, दूसरे वो बहुत डरे हुए हैं। लोभी कैसे मैं कहूँगा, उनके जो अवैध धंधे चलते हैं या जो वैध धंधों में भी कुछ अवैध हाथ पांव फैलाए जाते हैं, तो उसके लिए उन्हें सत्ता की आवश्यकता है। तो सत्ता कमलनाथ जी की जब थी तब कमलनाथ जी के साथ खड़े थे। जैसे ही सत्ता परिवर्तन हुई, भाजपा की सत्ता आई, तो फिर भाजपा के साथ खड़े हैं, ताकि उनके अब ये उनका डर है, दहशत है मन में। और लोभ उनका ये है कि पैसा अवैध तरीके से कमाना, वो उनका सिस्टम चलता रहे। दूसरा ये कि 35 करोड़ का ऑफर मिला मध्य प्रदेश में, ऐसी चर्चा हुई सत्ता परिवर्तन के लिए। कई विधायक उस 35 करोड़ में बिक के और चले गए। तो हो सकता है कि ये भी अपने आप को ना रोक पाए हों और 35 करोड़ की लालच में भाजपा के साथ चले गए हों।
अवैध धंधों की आपने बात करी, किस तरह के अवैध धंधे हैं जिससे आम जनता प्रभावित हो रही है?
एक तो दारू, मेन दारू बिक रही है गांव-गांव, गली-गली। अभी बिजावर में जाइए आप, मेन बिजावर में 7 दुकानें माननीय विधायक जी के संरक्षण में, 7 दुकानें, थाने से 100 मीटर की दूरी पे एक दुकान है, खुलेआम दारू बिक रही है। जैसे सब्जी की दुकानें लगती हैं, इस ढंग से अवैध दारू की दुकानें लगती हैं। आप मुझे ये बात बताइए, एक लॉजिक है, सिंपल सोच है कि एक क्वार्टर भी कोई बिना सत्ता के संरक्षण में बेच सकता है क्या? नहीं बेच सकता है। उसके बाद 7 दुकानें खुलेआम खुली हैं बिजावर में, वो बिक रही है। गांजा, भांग और आप अवैध बालू सब धड़ल्ले से चल रहा है। सरकार, जो सरकार का दायित्व होता है कि अवैध कामों को रोकना, मौन और मूक दर्शक बनी देख रही है, कहीं कोई किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
नहीं, सरकार की खामोशी का समझ में आता है, लेकिन आप लोग 5 साल तक क्यों खामोश रहे? आप लोग भी तो विपक्षी होने के नाते जनता की लड़ाई में सामने खड़े हो सकते थे।
मैं तो जहाँ तक मैं खुद की बात करूँ या मेरी कांग्रेस पार्टी की बात करूँ, हम लोगों ने उचित प्लेटफॉर्म पर हमेशा विरोध किया है, इन मुद्दों को उजागर किया है और स्टेज से आप लोगों के माध्यम से ये इस बात को सत्ता के जो भाजपा के शिखर के नेता हैं उन तक पहुंचाने का प्रयास किया है। अब सभी लोग एक संगठित गिरोह की तरह काम कर रहे हैं। जो गिरोह होता है वो संगठित गिरोह की तरह काम कर रहे हैं, सभी उसमें शामिल हैं, सभी हिस्सेदार हैं। ये क्योंकि अगर या तो इसमें कार्रवाई होना चाहिए, कार्रवाई नहीं हो रही है और हम सभी प्लेटफार्मों पे अपनी बात रख रहे हैं, उसके बाद भी कार्रवाई नहीं हो रहा है, तो सब शामिल हैं, इसको मान लेते हैं अपन, और क्या करें।
अच्छा, आपको एक लंबे समय से राजनीति का अनुभव है, एक फैक्टर पर मैं और आपकी राय जानना चाहता हूं कि जब वो समाजवादी पार्टी से बबलू शुक्ला चुनाव लड़े थे और उसके बाद अब वो संभवतः इस बार भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ेंगे, इससे जो सपा का कैडर वोट है इस विधानसभा क्षेत्र में, जो यादव मतदाता है, उसके रुझान में क्या कोई परिवर्तन देखते हैं आप?
यादव मतदाता एक भी अब बबलू शुक्ला को वोट देने वाला नहीं है, क्योंकि उनके अंदर भारी रोष है। उन्होंने जिस समर्पण भाव से एकदम त्याग करके और मन से जो बबलू शुक्ला को चुनाव जितवाने का काम किया था, बबलू शुक्ला ने उनके नेता अखिलेश यादव की भावनाओं को आहत किया है और अपने स्वार्थ बस सपा को छोड़ के भाजपा में चले गए हैं। इस बात को लेके यादव वोटर बहुत नाराज है और बबलू शुक्ला कुछ भी कर लें, यादव का तो एक भी वोट इन्हें मिलने वाला नहीं है।
अच्छा, अभी हम कुछ उनके समर्थकों से मिल रहे थे, उनके समर्थकों ने 4-5 बड़े काम गिनवाए जो बबलू शुक्ला ने अपने कार्यकाल में किए। मसलन उदाहरण के तौर पर हम ईशानगर के अस्पताल की बात करें, उन्होंने कहा कि एक बढ़िया अस्पताल उन्होंने बनवाया है। केशु राजा जिस क्षेत्र से आते हैं उनका एक अहम गांव है पहाड़ गांव, उस गांव में आज तक सड़क नहीं थी, वो सड़क बबलू शुक्ला के कार्यकाल में डली। मातगुआ से बिजावर तक एक बड़ी सड़क बबलू शुक्ला के कार्यकाल में डली। जटाशंकर क्षेत्र का विकास उनके समर्थक बता रहे हैं कि बबलू शुक्ला के कार्यकाल में हुआ। क्या इन सब बातों को भी देखकर जनता वोट नहीं देगी?
ईसानगर के अस्पताल की बात है तो ये टेंडर और ये जो पास हुआ था और मातगुआ से बिजावर रोड, ये दोनों चीज़ें कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे उनके उसमें पास हुआ था। ये दावे के साथ कहता हूँ, इसमें कहीं कोई वो नहीं है। अगर आप इसकी जांच करवा लीजिए और अगर ये गलत हो, ये बबलू शुक्ला का करवाया नहीं है, माननीय कमलनाथ जी का की दी हुई सौगातें हैं ये दोनों। बाकी पहाड़ गांव वाला रोड तो बीसों साल पहले डल गया था, जब जुझार सिंह विधायक हुआ करते थे तब डला। अभी अगर कोई कहे हाँ एक रोड डला है पहाड़ गांव से पनौठा, पहाड़ गांव से पनौठा इनके टाइम पे डला, जो डला उसके लिए स्वीकार करेंगे। बाकी जो ईसानगर से पहाड़ गांव वाला रोड वो तो 20 साल पहले का है।
इस विधानसभा क्षेत्र में ब्राह्मण ठाकुर राजनीति का कितना प्रभाव है? क्या जातीय समीकरण भी प्रभावित करते हैं इलेक्शन को?
देखिए, जात कोई भी एक जात सिंगल जात चुनाव नहीं जीत सकती है, ना जाति समीकरण। ये देखो, मैं तो अगर ये समाज सात जात से बनता है, जैसे गुलदस्ते में सभी रंग के फूल, सभी पेड़ों के फूल होते हैं तो गुलदस्ता की शोभा बढ़ती है और वो आप जहाँ भी रखेंगे वहाँ को शोभायमान बना देगा। इसी प्रकार से राजनीति है। अगर राजनीति में सभी जातियों के लोग, सभी धर्मों के लोग इकट्ठे होके एक बात करेंगे, एक के साथ चल देंगे तो वहाँ विजय होगी और यानी सब बढ़िया हो जाएगा।
नहीं, मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा था कि बबलू शुक्ला के समर्थक ये कहते हैं कि ये जो बेल्ट है, ईशानगर क्षेत्र का जो बेल्ट है, इस क्षेत्र पर लंबे समय तक ठाकुर जाति के जो नेता रहे हैं, जिसमें कांग्रेस के ही नेता हैं, आपके चाहे आशा रानी जी का परिवार हो, केशव राजा हो, आप हो, इस जाति का एक वर्चस्व रहा है, सामंतशाही रही है, जिसके कारण जनता परेशान रही, गुंडागर्दी दबंगई उस समय ज़्यादा रही और इससे छुटकारा जनता को बबलू शुक्ला के कार्यकाल ने दिलाया है। आप कैसे काउंटर करेंगे इसको?
बबलू शुक्ला के जो कार्यकर्ता बोल रहे हैं उन्हें ज्ञान नहीं है। सामंतशाही भाजपा के लोगों ने यहाँ पर की है। हमारा ईसानगर का ब्लॉक भाजपा के जुझार सिंह जी विधायक हुआ करते थे, भाजपा के टिकट पर विधायक बने थे। उनके सगे भतीजे रामपाल सिंह ने सीओ के साथ मारपीट की थी।
और रामपाल सिंह भी भाजपा के पदाधिकारी थे।
नहीं, लेकिन मैं रोकूंगा, वर्तमान में उन्हीं के परिवार के केशु राजा टिकट मांग रहे हैं आपकी पार्टी से।
अब ये इनकी एकदम पार्टी में नए नए आए हैं, क्योंकि माननीय आशा रानी जी भी भाजपा से विधायक रहीं, अशोक वीर विक्रम सिंह जी निर्दलीय और सपा से विधायक रहे। अब इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन करी है, तो अब आप उन बाकी के पिछले कामों को कांग्रेस के साथ नहीं जोड़ सकते हैं। कांग्रेस का यहाँ एक भी आदमी ऐसा नहीं रहा। हमारे यहाँ पे आदरणीय सालग्राम शर्मा जी जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, जगन्नाथ सोनी जी, रघुवर सिंह जी मेरे पिताजी हुआ करते थे, ये लोग कांग्रेस के लिए काम करते थे ईशानगढ़ क्षेत्र में। और ये गांधीवादी लोग थे, सब गांधीवादी तरीके से काम को किया, गांधीवादी तरीके से यहाँ के लोगों के लिए लड़ाई लड़ी, उनके हित के लिए काम किया। कोई गुंडागिर्दी किसी ने नहीं की, कांग्रेसी ने नहीं की, ये सब भाजपाइयों का काम था।
आखिरी सवाल, जो बात जनता से सीधे कहना चाहते हैं, अगर दो महत्वपूर्ण बातें जो आपको जनता को बतानी हो, क्यों ज़रूरी है कांग्रेस, तो जनता को बता सकते हैं।
कांग्रेस इसलिए ज़रूरी है कि भाजपा के पास जनता के लिए करने के लिए कुछ भी नहीं है। ये गुमराह करते हैं, जाति की धर्म की बात करते हैं और बेमनस्ता की बात करते हैं। अच्छा करने से, अच्छी सोच रखने से ही समाज का विकास होगा, लोग आगे बढ़ेंगे। कांग्रेस की सोच अच्छी है, सकारात्मक सोच है, काम करने की नीयत है। आदरणीय कमलनाथ जी कह रहे हैं कि हमें मौका मिलेगा तो हम ये करेंगे। जनता उसको सोचे, समझे और तुलना करे कि पिछले 18-20 साल का शासन और 15 महीने का शासन, इस बात को जहां जनता इसकी तुलना करेगी और इनमें मनन करेगी तो निश्चित तौर से कांग्रेस को चुनेगी। कांग्रेस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये भाजपा हमारे पूरे समाज को ख़त्म करने के चक्कर में है और ख़त्म कर देगी, आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से और सम्मान के रूप से बिल्कुल ख़त्म करने का काम कर रही है। ये चाह रहे हैं कि हम लोगों को इतना गरीब कर दें, इतना गरीब कर दें कि कंट्रोल के राशन के ऊपर आश्रित हो जाएं। ये गुलाम बनाना चाहते हैं कि राशन की दुकान पे मोदी जी का फोटो हो और वो पेट भरने के लिए वहाँ पर पूरी जनता लाइन से खड़ी रहे। ये इसका ढिंढोरा पीटते हैं कि हम 80 करोड़ लोगों को सस्ता राशन दे रहे हैं। आप ये बताइए कि ये ढिंढोरा पीटने की चीज़ है कि शर्म की चीज़ है?
नहीं, लेकिन योजना राशन की जो है वो भारत में कांग्रेस ने ही लॉन्च की थी।
तो कांग्रेस ने लॉन्च की थी, तो हम कांग्रेस के शासनकाल में अगर गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वालों की लिस्ट में मान लो 100 आदमी थे, तो अगर हमने 5 साल हमारे मनमोहन सिंह जी रहे, फिर अगले 5 साल मनमोहन सिंह जी रहे, तो वो लिस्ट छोटी हुई, बड़ी नहीं। और इनके 9 वर्ष के शासनकाल में ये लिस्ट दुगने के ऊपर पहुंच रही है। तो ये इस बात का ढिंढोरा पीट रहे हैं कि हम गरीबी बढ़ा रहे हैं, गरीब बढ़ रहे हैं, गरीबों की संख्या बढ़ रही है। तो ये गर्व की बात होना चाहिए देश के लिए या शर्म की बात होना चाहिए? ये शर्म की बात है। ये गरीबी रेखा की सूची छोटी होना चाहिए और हमारे गरीबों को मैंने मुख्य धारा में लाके और मिडिल क्लास बने और ऊपर जाएं, इस ढंग की योजनाएं हों, गरीब करने की योजनाएं ना हों। कांग्रेस ये नहीं चाहती है कि लोग गरीब हों, लोग पैसे वाले हों, संपन्न हों और सक्षम हों।
बहुत शुक्रिया आपका राजेश जी हमसे बात करने के लिए। तो बिजावर विधानसभा क्षेत्र मध्य प्रदेश का एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां बजरंगबली साक्षी हो गए हैं इस बात के कि कांग्रेसियों के भीतर गुटबाजी नहीं रहेगी। राजेश जी तमाम मुद्दों पर हमसे बात कर रहे थे। बिजावर विधानसभा क्षेत्र की एक हवा का अंदाज़ा आप उनकी बातों से लगा सकते हैं। बहरहाल जनता आने वाले दिनों में किसे चुनती है ये जनता के मन में होगा। इस इंटरव्यू में इतना ही। नमस्कार।